लोगों में एक बात को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन होती है कि माँ बाप के द्वारा बेटी की शादी में जो गिफ्ट दिए जाते हैं, क्या उन्हें दहेज के दायरे में रखना चाहिए या फिर नहीं रखना चाहिए। कुछ इसी तरह का मामला आया केरल हाई कोर्ट में। तो क्या कहा केरल हाई कोर्ट ने इस मैटर में, सब कुछ जानेंगे आज के इस वीडियो में। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक बहुत ही अहम फैसले में केरल हाई कोर्ट ने माना कि शादी के समय जो दुल्हन को उसके माँ-बाप के द्वारा गिफ्ट दिए जाते हैं वो दहेज निषेध अधिनियम 1961 के दायरे में दहेज के रूप में नहीं माने जा सकते। आज हम बात कर रहे हैं case Vishnu R versus state of Kerala and another case के बारे में। इस केस की सुनवाई जस्टिस एम आर अनीथा की बेंच कर रही थी, जिन्होंने कहा कि मैरिज के समय दुल्हन को बिना किसी मांग के दिए गए उपहार इस अधिनियम के तहत बनाए गए नियमों के अनुसार सेक्शन थ्री क्लॉज वन के दायरे में नहीं आते, जो दहेज लेने या देने पर रोक लगाती है। ये माँ बाप का प्यार होता है जो बेटी की भलाई के लिए उसकी शादी के समय माँ बाप की तरफ से उसे दिए जाते हैं। यहाँ पर याचिकाकर्ता पति ने, जिसने 2020 में हिंदू रीति रिवाजों से अपनी पत्नी दीप्ति के साथ शादी की थी, बाद में उनके रिश्ते में खटास आ गई। याचिकाकर्ता का मामला ये था कि दीप्ति ने दहेज के लिए नोडल अधिकारी के सामने याचिका दायर करके उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू की है। पति की तरफ से जो याचिका दायर की गई थी उसमें यह कहा गया कि परिवार ने अपने सभी गहनों को इस कपल के नाम पर एक बैंक लॉकर में सुरक्षित रख दिया है और इस लॉकर की चाबी भी पत्नी यानी कि दीप्ति के पास है। याचिकाकर्ता ने यह भी तर्क दिया कि जिला दहेज निषेध अधिकारी के पास याचिका पर विचार करने का अधिकार नहीं है, क्योंकि यह आरोप लगाया गया कि जो गहने उसे उसकी भलाई के लिए उपहार में दिए गए थे उसे बैंक लॉकर में रखा गया था और अभी तक वापस भी नहीं किया गया है। कोर्ट ने कहा कि इसका मतलब ये है कि उसकी भलाई के लिए उसे उपहार में दिए गए गहने प्रतिवादियों के नियंत्रण में एक बैंक लॉकर में रख दिए गए थे, इसलिए ये माना गया कि शादी के समय दुल्हन को बिना किसी मांग के दिए गए उपहार दहेज के रूप में नहीं माने जाएंगे। तो इस तरह से केरल हाई कोर्ट ने यह साफ कर दिया कि बेटी की शादी में बिना किसी मांग के दिए गए उपहार या गहने दहेज की कैटेगरी में नहीं आते हैं। इस तरह के गिफ्ट हर माँ बाप अपनी बेटी की सुरक्षा के लिए देते हैं। तो फ्रेंड्स, होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।